पहल करो अंगे जिंदबाई जिनदबॉढ मिलावति कुसाह जीज्ज वाकत है वाकत उस्ब्धक उद्धरप्डशी सवाकत है 444 दिन हो गया आज यह बचच नौजवान जो सड़कों पर यठे हैं अन्वर्सिटी के केमपस में वैठे हैं यह गुंगी बहरी सरकार को दिखाई नहीं देता, सुनाई नहीं देता, कि छात्रसंग चुकी नवजवानों का एक लोगतंत्र में अधिकार दिया गया, कि वो चुनाव लडेंगे, छात्रसंग से निकलेंगे, लोगतंत्र की बात करेंगे, लोगतंत्र की रक्षा करेंगे, और इस तरह से इनको अधिकार दिया गया, उस अधिकार को अगर भारती जनता पार्टी छीन रही है, छात्र संग भाली नहीं कर रही है, और 444 दिन से ये नौजवान पिढ़ी बैठी है, तो ये फिर तो माफ फिस्वर भी नहीं करेगा, कि हम अपने नौजवानों की और इनर्शिटी को प्रसासन को समझना चाहिए, कि छात्र संग को बहाल करें, और पूरे परदेश में ये हालत है, चुकि भारती जनता पार्टी लोगतंतर को मानती ही नहीं, लोगतंतर में अधिकार है, भारती जनता पार्टी लोगतंतर को समात करना जानती है, समात कर र को विस्वाह दिलाती हूं कि ये भारती जनता पार्टी की समापती होगी और आने वाले समय में माननी 2022 में अखलेश यादो जी मुखमंत्री बनेंगे पाहिली कैबिनेट में पास कराने का इसका काम करेंगे कि वो चात्रसंग बहाली करेंगे और इस से उमीद नहीं है चुकि कि 444 दिन हो गया यही हाल किसानों का है किसान कितने सड़क पर बैठे है कितने लोग मर गए और जब इस लोक तंत्र में अपनी बात कोहने को सबको अधिकार है जब मंतरी का लड़का मंतरी का बेटा किसानों पर गारी चढ़ा देगा चुकि किसान हिंदुस्तान की आत्मा है और उस आत्मा पर अगर ठेश पहुंचेगा तो फिर ये जनता माफ नहीं करेगी